हम बेरसिया तहसील के अंतर्गत ग्राम डोंगरिया के एक ऐसे कृषक जो पेशे से शिक्षक हैं और दूसरा उनका खेती में बहुत रुचि है। ये सतावर लगी हुई है और इसकी जड़ों की बहुत बहुत वैल्यू है, बहुत कीमती है। बाकी बहुत सारी इनमें विशेषताएं हैं। और ये मुनगा है और मुनगा इसमें फल्ली आएगी। और कहें तो ये इधर देसी पपीता है, ये देसी पपीता है। आजकल जो taiwan papaya आता है वो काफ़ी रोग लगते हैं, फल उसका छोटा रहता है। और देसी की जो मिठास है और जो अधिकता पैदावार है, उसकी जो लंबी आयु है और उसका जो फल है बहुत बड़ा होता है। तो आज हम पंच स्तरीय एक मॉडल बनाने के लिए यहाँ पहुँचे हैं। तो हमने ये चूना डाला है। ये चूने की हमने चौड़ाई ली है कि 18 इंच ऐसे, 18 ये लंबा, 18 गहरा। इसको गड्ढे को अभी खोद देना है। और 18 ये 36 फीट दूर दूसरा निशान है, उसके बाद 36 फीट दूर दूसरा निशान है, फिर चौथा निशान है। तो ये हमने लाइन में रखा है। इस लाइन में हम नींबू लगाएंगे और इसके अगेंस्ट में यहाँ कम से कम ये इस बीट पे हम सीताफल लगाएंगे और उसके आगे बीच में जो बिल्कुल मध्य है उसमें नारियल लगाएंगे या तो हम पपीता लगाएंगे। इसके आगे हम अनार लगाएंगे, यहाँ अनार लगाएंगे और इसके बीच में जो शेष रहेगा उसमें केला लगा सकते हैं। और एक लाइन में हम चीकू लगाएंगे और एक लाइन में हम जो कोने पे हमने जो निशान बनाया है देसी आम लगाएंगे, क्योंकि देसी आम की बहुत महत्वता है हमारे भारत देश में। और एक कोने पे हम कटहल का पेड़ लगाएंगे और इस कोने पे हम जामुन का लगाएंगे और उस कोने पे हम इमली लगाएंगे या चौसा आम लगाएंगे। जो हमारे कलमी आमों में एक चौसा आम होता है, बादाम आम होते हैं, बहुत सारे आम होते हैं। तो ये हमें यानी कि कहें तो सबसे लास्ट में जो आम आता है चौसा, उसकी हमें फल खाने को मिलेंगे पंच स्तरीय। फिर इनकी जो बीड़ें बनाई जाएंगी उन बीड़ की चौड़ाई हम 1.5 फीट रखेंगे जो बेड रहेगी, और बरे की गहराई 1 फीट रहेगी, और यानी माने तो वो 3 फीट का एरिया रहेगा। और उसमें जो किनार रहेगी उसमें हम हर मौसम में आने वाली सब्जियां लगाएंगे, अदरक लगाएंगे और आपका हल्दी लगाएंगे, पुदीना लगाएंगे। और जैसे जैसे ये पौधे 2-3 साल में बढ़ते रहेंगे और इन्हीं को भी हमें इन्हें बीच में रखना है। तो ये एक मॉडल हमने यहाँ बनाया है। और दूसरा इसी की बिल्कुल पेटेंट पे इसी के तरह दूसरा यहाँ बनाएंगे। और इसकी हमारी एक उम्मीद है सभी किसानों से कि आज हम पंच स्तरीय फसल के लिए हमें कृषि करना चाहिए, जिससे कि हम आज हमारे माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी कहते हैं कि हमारे किसानों की डबल आमदनी होना चाहिए। तो मैं ये मानता हूं कि इसमें डबल आमदनी नहीं होकर इसमें कम से कम हमारी 100% 100 गुना आमदनी बढ़ेगी। वो कैसे बढ़ेगी कि हर फसल हर मौसम में हम यहाँ से आमद लेंगे और हम सीधा उपभोक्ता तक इसको जोड़ेंगे। 2-3 साल हमें परेशानी हो सकती है। आज 2-3 साल के बाद हमारा ये मुनगा है जिसे हम अनार लगाएंगे, सीताफल लगाएंगे, नींबू लगाएंगे, ये 3 साल के बाद फसल देने लगेंगे। और जैसे बड़े हमने चार ही कोने पे लगाए हैं, जैसे इमली है, कटहल है, आम है, जामुन है, तो ये 10 और 11 साल के बाद फसल देने लगेंगे। और हम SPNF के माध्यम से इस विधि को यहाँ प्रारूप दे रहे हैं। और इसमें हमें क्या करना है कि बस एक गाय माता को रखना है और उसका निरंतर यहाँ घन जीवामृत, जीवामृत डालते रहना है। और आज आप ये देख रहे हैं यहाँ जो खरपतवार उगी थी, ये इसको हमें क्या करना है कि इन्हीं के बीच में जो हमारा बरा रहेगा उस बरे में बिछाना है और ऊपर से घन जीवामृत डालना है और जीवामृत समय समय पर डालना है। क्योंकि आज आप देखेंगे कि एक तो टेम्परेचर काफ़ी कम रहता है और छाया रहती है, और छाया में हमने अगर घन जीवामृत डाला है, जीवामृत डाला है, तो वो ये सब हमारी देसी गाय माता के गोबर के होते हैं। और गाय माता के गोबर से हमारा देसी केंचुआ जो इस भूमि का मालिक है वो आकर्षित होता है और वो इस छाया में बड़े अच्छे से हमारी मिट्टी का अर्थवर्किंग करता है, सहज छिद्रीय बना देता है, जिससे बरसाती पानी का बहुत ही अच्छा सा भूसंचय होता है। और वो बहसे नहीं आता है क्योंकि उसे डर लगता है कि मुझे पंछी कोई खा लेगा, और इसकी छाया में बड़े अच्छे से वो कार्य करता है। और बहुत सारे खाद्य तत्वों को वो अपने 15 फीट गहरा, 18 फीट की गहराई से लेकर अपने में समाहित करता हुआ आता है और विष्ठा के माध्यम से यहाँ छोड़कर जाता है। तो बाकी अगले वीडियो में हम सभी हमारे किसान भाइयों को, हमारे अन्नदाताओं को इन विषयों से अवगत कराएंगे। इसके लिए मैं भारत की आत्मा की ओर से सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, साधुवाद। जय किसान, जय भारत माता, जय गौ माता।